धान है जो कानून है उसका पालन होने वाले है ये भगवन आपसे याचना करता है खान पान सब को मिले दूद पूद धन धान देश सुगठित सपुष्ठों द्वेशी करे नहां द्वेश करने वाला किसी को भी खानी ना पहुचा पाए ये भगवन मैं याचना करता हूँ मारग सब्द दिखाईए संद सुजन का पाथ सुंदर जाद जिस माग पर संद महात्मा चलते हैं जो आस्तिक भाव रखने वाले महापुरश जिस मारग को उन्होंने अपनाया हे भगवन मुझे उसी पत पर चला मैं तेरे से याचना करता हूँ और आप से प्रार्टना करता हूँ पाप से हमें बचाईए तोले जग में पाप सब ध्यान तुला में आप निंदा भारी पाप है सभी पाप का बाप श्री स्वामी की पाप से हमें बचाईए सबसे बड़ा पाप है दूसरों की निंदा करना दूसरों को नीचा दिखाने का प्रियतन करना ये सबसे बड़ा पाप है और भरत जी ने श्री रामाइन में पाप गिनवाई है पानी को दूशित करना उसमें विश मिलवा देना खड़ी खेती को जला देना ये पाप के अंतरगत है किसी से भी कोई कार्या करवा के उसकी पगार ना देना ये पाप करना इत्यादी वहाँ पर ब्रहमन के लिए है और सभी पापों को गिनवाया गया है एक ही करके हे भगवन मुझे ऐसी भावना से सदैव बचा के रखना तेरा जैजैकार को दश दिश चारों कूट नाम अमीरस मदुर का पान करें सब गूट सभी परकार के सुख जो सुख को चाहे सदा शरन राम की ले सभी तेरी शरन को ले जो सुखों का घर है स्रोत है जितना मर्जी सुखों को वहां से प्राप करते चले जाओ अनगिनत समाप्त होने को ना होगी हे भगवन मैं तेरा भजन करूँ तेरा कीर्टन करूँ सारा संसार तेरा जैजैकार करें सभी सुखी हो तेरी महमा हो सदा यश्का होवेगा मैं थोड़ा सा कोई तेरी कृपा से कार्या कर दूँ मन में अपने यश्का भावना हो मैंने किया मैंने किया मैंने किया करं करावना तूने किया तूने किया तूने किया तूने किया तू करने वाला तू करवाने वाला ये भगवन तेरी जिसके ओपर भी कृपा होती है तो अपना कार्या उसके हाथ द्वारा, पाउं द्वारा, उसके मुख द्वारा ये अपना कार्या आप करवाने वाला होता है जिस परकार यहाँ पर स्पीकर लगा हुआ है ये नहीं बोल रहा, इसके पीछे जो है वे बोल रहा है, इसी पता, जो भी कारिया सुकृत, शुब हो रहे हैं, उसके पीछे प्रेड़ना, उस परमेश्वर की गुआ करती है, भगवान जिसके भी सीस पर हाथ रख दे, वे शुब करम, पुन करम, सेवा, परहित परुकार, उसके गुनों को गाया करता है, हे भगवन तू मेरे उपर कृपा कर दे, मेरे दिल में दिया हो, सब के लिए, सब के लिए, अपनी बेटी, अपनी गोह, एक भाव रखना, और संसार में कोई दीन है, कोई दुखी है, हे प्रबू मेरे उपर कृपा कर, मैं आपकी कृपा से, नमित बनू, उसकी सहाईता के लिए, मेरे अंदर धैर्या बहुत हो, और वीरता बहुत हो, मैं ना गबराओं, कभी भी, मेरा मन शक्ति मैं हो, ये सब के अंदर भाव हो, जन जन में ऐसा भाव हो, हे भगवन तु कृपा कर, फिर, आदी व्यादी से जन बजे, प्रकृति के रो, मांसिक रो, और श्रीरिक रो, हे भगव कृपा कर, ये कष्टों और कलेश का कारण है, अब सबी जब तेरे भगवन बनेंगे, मेरे भगवन को क्या चाहिए, कब चाहिए, कितना चाहिए, इसका अविदान हे भगवन आपने कहा, मैं किया करता हूँ, सबी तेरे भगवने और इन आदी व्यादी उपादियों से सदैब बचे रहे, ये भगवन, मैं बार बार आपसे याजना करता हूँ, एक परंग तु ईश है, ये लेवे सब मान, तू ही देने वाला है, तू ही देता है, तू सबका ईश्वर है, तू सबका पालक है, तेरे अत्रिप्त और कुछ भी संबब नहीं, कि ये सब कुछ मनों कामनाएं पूरन करने वाला हो, हे भगवन, ऐसी तेरी कृपा हो, दिया हो, मेहर हो, ऐसे भाव रखकर, जब जाब किया जाता है, ऐसा मेरा भक्त मुझे प्रिये है, भगवान, शिरी कृष्ण चंदर जी महाराई ने गीता ने कहा, हे गुरुदे, आपको बार बार, नमस्का, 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 नमस्का,